क्या चले जाएगी mahua moitra की संसद सदस्यता? क्या पहले भी महुआ ने पैसे लेकर पूछे हैं सवाल? क्या मोइत्रा की नीयत पर उठाए गए हैं सवाल? टीएमसी सांसद mahua moitra पर पहले भी हैं व्यापारी से पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने के आरोप। नमस्कार, The News15 में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हुरिया तोमर। बीजेपी सांसद nishikantdubey ने कहा है कि पैसे लेकर सवाल पूछने के मामले में पहले भी कई सांसदों को अपनी संसद सदस्यता से इस्तीफा देना पड़ा है और ये कानून सबके लिए बना है, जो कि mahua moitra पर भी लागू होगा। जिस तरह से एथिक्स कमेटी के सामने उनकी पेशी हुई है और उन्हें विश्वास है कि कमेटी उचित फैसला करेगी। अब जैसा कि सभी ने देखा ही है, उनके मोबाइल की हैकिंग करने के आरोपों वाला पूरा मामला ही टाइट आई फिस हो गया। इस पूरे मामले में बीजेपी नेता nishikantdubey और वकील जय अनंत देहाद्राई ने भी एथिक्स कमेटी के सामने पेश होने के साथ साथ अपना पक्ष भी रखा था। आपको बता दें कि टीएमसी सांसद mahua moitra ने लोकसभा की एथिक्स कमेटी से खास मांग की है। उन्होंने कहा है कि वो चाहती हैं इस पूरे मामले में कारोबारी DarshanHiranandani की अच्छे तरीके से जांच की जाए और जरूरत पड़े तो उन्हें क्रॉस एग्जामिंग भी किया जाए। mahua moitra ने अपनी ये मांग एथिक्स कमेटी को लेटर लिखकर भेजी थी। साथ ही mahua moitra ने ये दावा भी किया है कि संसदीय समितियों को आपराधिक मामलों में जांच का कोई अधिकार नहीं है, ये केवल जांच एजेंसियां ही कर सकती हैं। सोचने वाली बात तो यह है कि mahua moitra ने ये मांग उस वक्त रखी जब उन्हें एथिक्स कमेटी के सामने पेश होना था। जैसा कि अब तो हर कोई जानता ही है कि mahua moitra पर कारोबारी से पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने और संसद का अपना लॉगिन पासवर्ड साझा करने का आरोप है। राहत की बात है कि इस मामले में बीजेपी नेता nishikantdubey और वकील जय अनंत देहाद्रई पहले ही एथिक्स कमेटी के सामने पेश हो चुके हैं। दोनों ने कुछ ही दिन पहले एथिक्स कमेटी के सामने पेश होने के साथ साथ अपना पक्ष भी रखा था। इन दोनों को सुनने के बाद ही एथिक्स कमेटी ने mahua moitra को बीती 31 अक्टूबर को पेश होने के लिए बोला था, जिसके बाद mahua moitra ने एथिक्स कमेटी से 5 नवंबर के बाद ही बुलाने का निवेदन किया था, लेकिन एथिक्स कमेटी ने उन्हें 2 नवंबर को पेश होने के लिए कहा, यानी कि आज। आपको बता दें कि इस मामले को लेकर बीजेपी के नेता शुरू से ही mahua moitra और टीएमसी पर हमलावर रहे हैं। कुछ दिन पहले ही बीजेपी नेता nishikantdubey ने एक बार फिर mahua moitra पर निशाना साधकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया, जिसमें उन्होंने संसदीय पोर्टल के लॉगिन आईडी और पासवर्ड को किसी अन्य व्यक्ति के साथ साझा करने को लेकर mahua moitra को एक बार फिर से घेर लिया था। nishikantdubey ने एक और पोस्ट में mahua moitra की नीयत पर भी सवाल उठाए हैं। उन्होंने लिखा, जब संसद का ईमेल आईडी या मेंबर पोर्टल किसी सांसद को मिलता है तो हम एनआईसी के साथ एक करार करते हैं। इसका पहला बिंदु है कि इस मेल आईडी और पासवर्ड को गुप्त रखा जाता है, किसी के साथ साझा नहीं किया जाता है। मैंने तो सोच समझकर इस पर साइन किया था, लेकिन डिग्री वाली ने ये पढ़ा कि नहीं या चंद पैसों के लिए देश की सुरक्षा बेच दी।
इससे पहले बीजेपी नेता शहजाद पूनावाला ने भी महुआ पर निशाना साधते हुए कहा था, एक तो चोरी ऊपर से सीनाजोरी भी। उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा है कि चोरी और फिर सीनाजोरी, हैशटैग महुआ मोइत्रा। अब आपको ये भी बता देते हैं कि एथिक्स कमेटी जांच क्यों कर रही है। पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने के मामले में लोकसभा की एथिक्स कमेटी की जांच की जा रही है, जिसकी वीडियो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाकर देख सकते हैं। मोइत्रा ने सवाल किया कि क्या एथिक्स कमेटी कथित आपराधिकता के आरोपों की जांच करने के लिए उचित प्लेटफॉर्म है। उन्होंने बताया कि पार्लियामेंट कमेटियों में आपराधिक क्षेत्राधिकार का अभाव है। इसके साथ ही उन्होंने ऐसे मामलों में कानून प्रवर्तन एजेंसियों को शामिल करने के महत्व पर जोर दिया है। इस मामले में महुआ मोइत्रा के एक्स पार्टनर और सुप्रीम कोर्ट के वकील जयानंद देहाद्रई और बीजेपी सांसद nishikantdubey ने मोइत्रा के खिलाफ साफ तौर से एथिक्स कमेटी को मौखिक सबूत सौंपे थे। मोइत्रा ने कहा था कि उन्हें दुबे और देहाद्रई के लगाए गए झूठे, दुर्भावनापूर्ण और अपमानजनक आरोपों के खिलाफ खुद का बचाव करने के लिए संतोषजनक मौका मिलना चाहिए और इस मामले की निष्पक्ष सुनवाई होनी चाहिए। जैसा कि हमने आपको पहले भी कई बार इस पूरे मामले की जानकारी दी है, लेकिन अब भी हम आपको इस मामले के बारे में बता देते हैं। तो झारखंड के गोड्डा से बीजेपी सांसद nishikantdubey ने पश्चिम बंगाल के कृष्णानगर से टीएमसी सांसद mahua moitra पर आरोप लगाया था कि मोइत्रा ने संसद में सवाल पूछने के लिए रियल एस्टेट से लेकर ऊर्जा क्षेत्र में काम करने वाले हीरानंदानी ग्रुप के सीईओ DarshanHiranandani से पैसे लिए थे। लेकिन इसके बाद जो हुआ वो काफी हैरान करने वाला था, क्योंकि DarshanHiranandani का साइन हुआ एफिडेविट सामने आया और हीरानंदानी ने दावा किया कि मोइत्रा ने उन्हें अपना संसद लॉगिन और पासवर्ड दिया ताकि जरूरत पड़ने पर वो सीधे उनकी ओर से सवाल पोस्ट कर सकें, जिससे बाजी पूरी तरह पलट गई। पहली बार जब दिल्ली हाईकोर्ट में mahua moitra की याचिका पर सुनवाई हुई तो उन्होंने बीजेपी सांसद और दूसरे लोगों को उनके खिलाफ अपमानजनक चीजों का प्रसार रोकने की मांग की। फिर शुरू हुआ लड़ाई का सिलसिला। बीजेपी सांसद nishikantdubey की तरफ से वकील अभिमन्यु भंडारी पेश हुए और उन्होंने महुआ पर संसद में ली शपथ का उल्लंघन का दावा किया, जिसकी अगली सुनवाई 5 दिसंबर को होनी है। घूस लेकर संसद में सवाल पूछे जाने के मामले में घिरी टीएमसी सांसद mahua moitra ने मीडिया हाउसेस पर भी मानहानि का केस लगाया था, लेकिन अब उन्होंने ये केस वापस ले लिया है। महुआ ने अपने खिलाफ फर्जी और अपमानजनक प्रसारण के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट के समक्ष कई मीडिया घरानों को हटाने का अनुरोध भी किया था। वहीं महुआ के वकील ने कहा कि इस चरण में किसी तरह की अंतरिम राहत के लिए दबाव नहीं डाल रहे हैं। जिसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई हुई और इस दौरान महुआ ने मीडिया के खिलाफ मानहानि का मामला वापस ले लिया। फिलहाल ये केस बीजेपी सांसद और वकील के खिलाफ चल रहा है।
महुआ के वकील ने न्यायमूर्ति सचिन दत्ता को सिर्फ भाजपा के निशिकांत दुबे और वकील जयानंद देहाद्रई के खिलाफ केस जारी रखने की बात कही थी। लोकसभा अध्यक्ष को लिखे पत्र में दुबे ने दावा किया है कि हिंडनबर्ग रिसर्च की एक जरूरी रिपोर्ट के बाद लोकसभा में उनके द्वारा पूछे गए इकसठ सवालों में से पचास सवाल सिर्फ अडानी ग्रुप को लेकर थे। बाद में निशिकांत दुबे के वकील अभिमन्यु भंडारी की दलील भी सामने आई, जिसमें मोइत्रा के झूठी गवाही देने की बात सामने आई, क्योंकि मोइत्रा ने खुद अपने खिलाफ सभी आरोपों से इनकार करने के बावजूद एक कारोबारी के साथ अपनी लॉगिन संबंधी गोपनीय जानकारी साझा करने की बात स्वीकार की, जिसकी सुनवाई दिसंबर में होनी है। दिल्ली हाईकोर्ट में तृणमूल कांग्रेस की सांसद mahua moitra की याचिका पर सुनवाई हुई और mahua moitra ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर बीजेपी सांसद और दूसरे लोगों को उनके खिलाफ अपमानजनक सामग्री का प्रसार रोकने की मांग की। निशिकांत दुबे ने सोशल मीडिया एक्स पर मामले की सुनवाई से पहले ही लिखा है कि लोकसभा अध्यक्ष को मैंने महुआ जी के राष्ट्रीय सुरक्षा को गिरवी रखने व पैसे लेकर संसद में प्रश्न पूछने का मामला क्यों पत्र के माध्यम से बताया। इसके लिए मेरे तथा सभी प्रेस के लोगों पर दिल्ली हाईकोर्ट में केस महुआ जी ने किया है, उसकी आज सुनवाई है। कानून पर हमें भरोसा है, सत्यमेव जयते। पैसे लेकर संसद में प्रश्न पूछने का आरोप लगाने वाले भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने एक पोस्ट में कहा कि किसी अन्य व्यक्ति के साथ संसदीय पोर्टल लॉगिन साझा करना सरकारी निकाय एनआईसी के साथ करार का उल्लंघन है और यह सुरक्षा जोखिम है। दुबे ने लोकसभा अध्यक्ष को एक पत्र में लिखकर मोइत्रा पर अडानी ग्रुप और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को निशाना बनाने के लिए उद्योगपति DarshanHiranandani के कहने पर लोकसभा में सवाल पूछने के लिए रिश्वत लेने और लाभ पहुंचाने का आरोप लगाया है। आपको बता दें कि ये भी सामने आया है कि mahua moitra का संसदीय खाता सैंतालीस बार दुबई से लॉगिन हुआ था। इसके साथ ही लोकसभा की आचार समिति भाजपा सांसद निशिकांत दुबे के पैसे के बदले सवाल वाले आरोप की जांच कर रही है। समिति के समक्ष टीएमसी सांसद mahua moitra को पेश होना है। उससे एक दिन पहले ही मामले से जुड़े सूत्रों ने दावा किया है कि उनके संसदीय खाते से करीब सैंतालीस लॉगिन दुबई से किए गए। अब जैसा कि mahua moitra की लोकसभा एथिक्स कमेटी के सामने पेशी होगी, आपको हम ये भी जानकारी दे देते हैं कि कमेटी को गृह, आईटी और विदेश मंत्रालय की रिपोर्ट मिल चुकी है, जिसके आधार पर महुआ से पूछताछ होगी। वहीं दिल्ली रवाना होने से पहले ही महुआ ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। महुआ ने ये कहा था कि वो सारे झूठ ध्वस्त कर देंगी। अगर उन्होंने एक भी रुपया लिया होता तो भाजपा तुरंत उन्हें जेल में डाल देती। भाजपा उन्हें संसद से सस्पेंड कराना चाहती है। सच तो यह है कि भाजपा उनका बाल भी बांका नहीं कर सकती।
एथिक्स कमेटी के पास क्रिमिनल ज्यूरिसडिक्शन नहीं है। अगर इसमें जरा भी सच्चाई है तो देश के सभी सांसदों को महुआ के भ्रष्टाचार के खिलाफ आगे आना चाहिए। आचार समिति ने मामले की जांच के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय से मदद ली है। इसके साथ ही माना जा रहा है कि उसे अपने सवालों के जवाब उनसे मिल सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और mahua moitra पे आप भी कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you.